Welcome friend, Tony Ka aquarium में सबसे ज़्यादा आप लोगों का प्यार मिला है, तो आप लोगों का फिर से अभी हार्दिक अभिनंदन। तो मैं अभी मार्केट जा रहा हूँ एक्वेरियम लेने के लिए, तो चलिए मेरे वीडियो को पूरा देखें।
Hi friend, welcome Tony aquarium में। तो आज देखिए मैंने बेटा के लिए एक्वेरियम लेके आया हूँ। एक एक्वेरियम पहले से है मेरा और एक लेके आया हूँ बेटा स्पेशलिस्ट, जिसमें मैं बेटा पालूंगा, बेटा फिश। तो इसे आज मैं डेकोरेशन करना सिखाऊंगा। तो चलिए सबसे पहले जो ये थर्माकोल है इसे आपको यहाँ पे सेट करना है। ये देखिए इस तरीके से, देखिए मैं किस तरीके से सेट कर रहा हूँ, इस तरीके से आपको सेट करना है। ये देखिए कितना खूबसूरत सा पॉट है। तो इसे आज मैं डेकोरेशन करना सिखाऊंगा। तो चलिए,
तो सबसे पहले आपको एक्वेरियम को अच्छी जगह जहां सेट करना है वहां अच्छे से सेट कर लीजिए। फिर उस एक्वेरियम में पानी डालने से पहले अच्छे से वॉश कर लिया है मैंने। और ये देखिए ये ब्लैक सैंड है, मार्केट से लेके आया था मैं एक्वेरियम के साथ। तो ये ब्लैक सैंड से आज मैं Decorate करूँगा। तो देखिए पहले मैंने ब्लैक सैंड को डाल दिया है। इस ब्लैक सैंड से मैं अपना एक्वेरियम को Decorate करूँगा। तो किस तरीके से करूँगा, कैसे करूँगा, सारा चीज़ मैं आपको पूरा डिटेल्स में दूंगा। तो आप मेरे वीडियो में बने रहें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो ये देखिए ये दो दिन पुराना पानी है, तो इस पानी को मैं ऐड कर लूँगा दोस्तों। देख सकते हैं किस तरीके से मैंने पानी ऐड कर लिया। अब इसे अच्छे से बैठा लें ताकि आपका जो सॉइल है नीचे बैठ जाए, रेत। अब इस पौधे को ऐड करना है, ये आर्टिफिशियल है दोस्तों। ये देखिए मैंने इसे ऐड कर लिया है। किस तरीके से ऐड कर रहा हूँ देख लीजिए। एक एक स्टेप समझिए, मेरे वीडियो को पूरा देखें तभी आपको समझ में आएगा। ये देखिए ये कलर स्टोन है जो इसे मैंने मार्केट से लिया है। आपको मार्केट के एक्वेरियम के शॉप में मिल जाएंगे कहीं भी। तो चलिए मैं एक एक कलर स्टोन को बैठा लेता हूँ, किस तरीके से बैठा रहा हूँ ये देखिए। ये बहुत खूबसूरत लगेगा दोस्तों, इसमें आपका बेटा बहुत खिल के आएगा। तो मैंने दो बेटा मंगाया है, उसकी वीडियो आपको बहुत जल्द मिलने वाला है कि कहाँ से लिया हूँ। तो ये देखिए मैंने स्टोन को अच्छे से बैठा दे रहा हूँ। ये कलर स्टोन है दोस्तों। तो आप देख रहे हैं Tony Ka Aquarium, मैं हर चीज़ घर पे ही बनाना सिखाता हूँ। आप जाके देख सकते हैं, चाहे वो मछली को खिलाने का ड्रॉप या मछली का नेट या मछली का एक्वेरियम, सभी चीज़ मैं घर पे ही बनाता हूँ। अब इसमें आपको पानी डाल देना है। देखिए पौधे के ऊपर मैं डाल रहा हूँ ताकि आपका जो नीचे है वो डिस्टर्ब ना हो, तो इसीलिए मैंने जो आर्टिफिशियल पौधा लगाया था उसी का ऊपर पानी डाल रहा हूँ दोस्तों। ये देखिए मेरा पानी डल चुका है।
तो ये एक्वेरियम आप लोगों को कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं और एक लाइक ज़रूर करें दोस्तों। मैं आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वीडियो हमेशा लाता रहूँगा। और ये देखिए एंटी क्लोरीन और एंटी ब्लू है, तो इसे भी आपको डालना मस्ट है, क्योंकि ये अगर पानी में क्लोरीन रहेगा तो वो हट जाएगा। तो इसी तरीके से आप भी एंटी क्लोरीन को ज़रूर डालें, जितना आपका पानी रहेगा उस हिसाब से डालें। तो मैंने दो बूंद एंटी क्लोरीन और दो बूंद एंटी ब्लू डाल दिया है दोस्तों। अब इसे अच्छे से हिला देना है। देखिए मैं अच्छे से हिला लूँगा इसे, तो ये पानी में मिक्स हो जाएगा। और देखिए जो पौधे लगा हुआ वो हिला भी नहीं और मेरा पानी पूरा मिक्स हो चुका है। तो इसी तरीके से आप अपने घर पे छोटा सा एक्वेरियम Decorate कर सकते हैं। सिर्फ मैं बेटा के लिए ये लाया हूँ, तो इसे मैं Decorate करना आपको सिखाया। इसमें मैं बेटा डालूँगा। बेटा मैंने मंगाया है दो हाफ मून मेल और फीमेल, उसकी वीडियो बहुत जल्द आप लोगों को मिलने वाला है। तो ये एक्वेरियम आप लोगों को कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को दोस्तों आप लोग सब्सक्राइब करें। और ये देखिए एक मेल और एक फीमेल बेटा मैंने मंगाया है। तो अभी नए जगह पे इसे एडजस्ट होने में थोड़ा लेट लगेगा, अभी ये बहुत स्टेज में है, स्ट्रेस में है। तो नॉर्मल होने के बाद मैं इसका वीडियो बनाऊंगा, आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। ये देखिए मेरा फीमेल कितना एक्टिव है। तो मेरे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करें और अगर आप लोग पुराने हैं तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें।